Amrit Mahotsav कार्यक्रम में PM Modi को खरी खरी सुनने को मिली। ये बातें किसी और ने नहीं बल्कि राजस्थान के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने सुनाई। किसी की नहीं सुनने वाले PM Modi का चेहरा इस कार्यक्रम में काफी उतर गया था। चलिए देखते हैं कि Ashok Gehlot ने ऐसा क्या कह दिया था कि PM Modi मुंह ताकते रह गए।
विपक्ष हमेशा से ही बीजेपी पर हिंदुत्व और धर्म के नाम पर राजनीति करने का आरोप लगाता आया है। विपक्ष को जब भी मौका मिलता है वो बीजेपी को इस मुद्दे पर घेर लेता है और ऐसा ही कुछ हुआ आज ब्रह्म कुमारी संस्थान में Amrit Mahotsav के वर्चुअल कार्यक्रम में, जहां राजस्थान के सीएम Ashok Gehlot ने PM Modi को आड़े हाथों ले लिया। दरअसल PM Modi ने आबू रोड ब्रह्म कुमारी संस्थान में Amrit Mahotsav का वर्चुअल शुभारंभ किया और इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री Ashok Gehlot भी जुड़े थे। मोदी की मौजूदगी में गहलोत ने कहा, हमारा देश हमेशा से वसुधैव कुटुंबकम की भावना वाला रहा है। विनोबा भावे ने जय जगत का नारा दिया। आज देश में तनाव, हिंसा का माहौल है, इससे छुटकारा मिले ये हम सबकी इच्छा रहती है। शांति और अहिंसा और भाईचारा पर चलकर ही देश का विकास कर सकते हैं। पीएम ने जब से महोत्सव मनाने की घोषणा की तब से लगातार कार्यक्रम चल रहे हैं। आजादी त्याग बलिदान से मिलती है। पिचहत्तर साल के इस उत्सव में प्रोग्राम चलते रहते हैं। मुझे बचपन से ही माउंट आबू जाने का मौका मिला है। आज ओम शांति की आवाज गूंजी तो बचपन याद आ गया। तब तत्कालीन दादी माँ ने कहा था कि जब तनाव हो तो ओम शांति बोलने से वातावरण में अलग ऊर्जा आ जाती है। वर्चुअल कार्यक्रम के दौरान सीएम ने पीएम को अपने निशाने पर ले लिया और खूब खरी खोटी सुनाई। हालांकि ये पहला मौका नहीं था जब किसी वर्चुअल कार्यक्रम में किसी सीएम ने पीएम को आड़े हाथों लिया हो। इससे पहले पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने भी एक हॉस्पिटल के उद्घाटन के दौरान पीएम को आड़े हाथों ले लिया था। उस समय भी पीएम की काफी किरकिरी हुई थी। db live ki report.